पांडवो को एक चक्रा नगरी में रहते कुछ काल व्यतित हो गया, तो एक दिन उनके यहां ब्रह्मन करता हुआ एक ब्रह्मन आया, पांडवो ने उसका यथोचीत सतकार करके पूछा देव आपका आगमन कहां से हो रहा है, ब्रह्मन ने उत्तर दिया मैं महाराज दुपत क नगरी पांचाल से आ रहा हूँ, वहां पर दुपत की कन्या दुपती के स्वयमवर के लिए अनेक देशों के राजा महाराजा पधारे हुए है, पांडवो ने प्रश्न किया है ब्रह्मन तम दुपती में क्या-क्या गों तथा विशेशताय है, इस पर ब्रह्मन बोला पा ते हुए कलियानी नगरी के ब्रह्मनों की वस्ती में जा पहुँचें, वहां उनकी बेट याज तथा उप्याज नामक महान कर्मकानी ब्रह्मन भायों से हुई, राजा दुपतनी उनकी सेवा करके उने प्रसंद कर लिया, एवं उनसे द्रोनाचारिय के मारने का उपाई उनके पूछने पर बड़े भाई याज ने कहा, इसके लिया आप एक विशाल यगन का आयोजन करके अगनी देव को प्रसंद कीजिए, जिससे की वे आपको महान बलशाली पुत्र का वर्दान दे देगे, महाराज ने याज और उप्याज से उनके कहे अनुसार यगन करव उनके यगन से प्रसंद होकर अगनी देव ने उने एक ऐसा पुत्र दिया, जो संपोन आयूद एवं कवच कुंडल से युक्त था, उसके पस्च्यात उस यगन कुन से कन्या उत्पन्न हुई, जिसके नेत्र खिले हुए कमल के समान देवी पिमान थे, बोहे चंद्रमा के स समान वक्र थी, तथा उसका वन श्यामल था, उसके उत्पन्न होते ही एक आकाश्वानी हुई कि इस बालिका का जन्मक शत्रियों के संहार और कवरों के विनाश के एतु हुआ है, बालक का नाम दुरुस्ट धुम्न एवं बालिका का नाम कृष्णा रखा गया, दुरुप करने लगे, बालिका अब युवा होकर अंतियंत लावन मई हो गई है, और उसी का स्वयमवर होने वाला है, उस प्राम्वन के प्रस्तान करने के पस्चात पांडवों से भेठ करने वेदवयस जी आप पहुँचे, वेदवयस ने पांडवों को आदेश दिया कि तुम आझाली का स्वैंवर होने जा रहा है वह कन्या तुम लोगों के सर्वथा योग्य है क्योंकि पूर्व जनम में उसने बगवान शंकर की तपस्या कि थी और उसकी तपस्या से प्रसन्नों होकर शीवจะ ने उसे अगले जनम में उतَّम पांच पति प्राप्त होने का वर्दान द दोस्तो द्रोपदी की ऐसी रोचक कई कहानिया है जो हम आपको सुनाते रहेंगे हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक भी जरूर कीजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद